Hello friend, welcome to my channel. इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने पाँच इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई हमने तीस इंच ली है और कपड़े पे हमें ऐसे इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका देना है। अब हम यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे और थोड़ी सी दूरी पे हम फिर से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पे कपड़े को ऐसे फोल्ड करके लंबी लाइन वाली डिज़ाइन आपको बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। डिज़ाइन को हमें इस्त्री कर लेना, इस्त्री करने पे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन को इस्त्री कर लिया है। अब इस डिज़ाइन की लंबाई और चौड़ाई के बराबर हम एक कपड़ा लेंगे। कपड़े पे इस्त्री की सहायता से ऐसे बाकरम को चिपका देना है। दोनों कपड़े को हम ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को सीधा करके इसके ऊपर की साइड से ऐसे एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड कर लेना है। डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम किनारे की साइड में यहाँ पर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को, एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद हमें डिज़ाइन बनाने के लिए चकोर शेप में कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों साढ़े तीन इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें डिज़ाइन बनाना है और इसे यहाँ पर ऐसे लगाकर इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देनी है। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे कपड़े को भी फोल्ड करेंगे और पहले वाले डिज़ाइन के बगल में हम ऐसे लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, एक के बाद एक सारे कपड़े को आपको इसी तरीके से फोल्ड करके ऐसे लगाते जाना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है। हम किनारे की साइड से ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें Astin का कपड़ा लेना है। Astin की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। Astin की लंबाई हमने 19 इंच ली है जो कि फुल साइज है। नीचे की साइड से फ्रेंड हमारी Astin की चौड़ाई 12 इंच है। ये देखिए एक साइड से केवल 12 इंच है तो आपको 12 इंच का डबल लेना है। Astin के कपड़े को हम बीच में से ऐसे दो भागों में कट कर लेंगे। अब हमें यहाँ से लंबाई नापनी है तो 13 इंच की लंबाई पे हम ऐसे टिक लगा देंगे। ये देखिए 13 इंच की लंबाई पे टिक लगा देना है। अब हम ऊपर की साइड से ऐसे एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। जहाँ पे हमने टिक लगाया है वहीं तक हमें सिलाई चलानी है। अब हम यहाँ से धागे को लॉक करके कट कर लेंगे।
कपड़े को ओपन कर लेंगे। कपड़े को ओपन करने के बाद अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, ऐसे हम फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। कपड़े को ऐसे घुमा लेंगे और दूसरे साइड में भी हम कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड, अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को हमें यहाँ से ऐसे फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। धागे को कट कर लेंगे यहाँ से। अब हमें इस कपड़े को डिज़ाइन में यहाँ पर लगाना है। ये देखिए, यहाँ पर बीच में ऐसे लगाएंगे। कपड़े को हमें ऐसे परफेक्ट शेप में बैठा लेना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारा ये कपड़ा Astin के कपड़े में ज्वाइंट हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी सिलाई चला लेना है कपड़े के बीच में। अब हमें डोरी लेना है, तो अगर आपको डोरी बनाने नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। हमने दो डोरी ली है, एक डोरी को हम यहाँ पर पहले लगा लेंगे। कपड़े के अंदर फोल्ड करके हमें डोरी को ऐसे लगाकर यहाँ से डोरी को लॉक कर देना है। ये देखिए, कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर इसके अंदर डोरी को डालकर हम इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देंगे। जहाँ तक हमारा कपड़ा है वहीं तक हमें सिलाई चलाना है। यहाँ से हम धागे को लॉक कर देंगे अच्छे से। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी डोरी को कपड़े के अंदर लगा लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। यहाँ से धागे को लॉक करते हुए हम कट कर लेंगे। Astin के कपड़े में फ्रेंड हमने इस तरीके से डोरी को लगा दिया है। डोरी को लगाने के बाद हम सारे धागे को अच्छे से कट कर लेंगे और इसमें हमें बटम को लगा देना है। अगर आपको बटम बनाने नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। सुई धागा की मदद से हम बटम को ऐसे लगा लेंगे। अब हम नीचे के साइड में कपड़े में ऐसे छोटे-छोटे चूनट बना लेंगे। दूसरे साइड के कपड़े को भी हम ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे दोनों कपड़े को ज्वाइंट करते हुए इसमें हमें छोटे-छोटे चूनट बनाकर तैयार कर लेने हैं।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। चूनट के डिज़ाइन को हमें इस वाले डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, Astin के कपड़े को ऐसे फोल्ड करके डिज़ाइन के ऊपर लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आप दोनों डिज़ाइन को इजीली तरीके से तैयार कर सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन को तैयार करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। ये ऊपर की साइड से आप डोरी को खींचेंगे तो आपके कपड़े में ऐसा चुनट बन के तैयार होगा। अगर आपको हमारा ये सिंपल सा sleeves design पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.